34 गड़ में सियासी दलों का सबसे जादा जोर बस्तर में दिख रहा है चाहे वो कॉंग्रस हो या फिर बीजेपी हर पार्टी के दिगज सबसे जादा बस्तर का ही दौरा कर रहा है आखिर क्या है इसके पीछे की पूरी वजह है रिपोर्ट पे देखे राइपोर से जादा बस्तर में हल्चल दिगजों के दौरेखा मिलेगा फल कहने को 36 कड की राजधानी राइपोर है लेकिन सबसे जादा सियासी हल्चल बस्तर में ही देखने को मिल रही है किसी पार्टी का शायद ही कोई दिगज बचा हो जिसका बस्तर में दौरा नहीं का बस्तर प्रवास की चर्चा है तो वहीं 12 प्रेल को प्रियंका गांधी के आने का भी कारिक्रम है वो महिला सम्मिलन में आंगनवारी सहाइकाओं से भी समवाद कर सकती हैं बस्तर में से कॉंग्रूस के चुनावी शंक्तनास से भी जोड़ा चा रहा है यानि आने वाले और वो 36 गड़ की महिलाओं का सम्मेलन करेंगी तो 36 गड़ में महिलाओं के साथ में जो अन्याय हो रहा है अनाचार हो रहा है जुड़ाचार हो रहा है उनकी हत्याएं हो रही हैं उनके उपर में भी लड़की हूं लड़ूंगी तो 36 गड़ में सबसे ज्यादा महिलाओं क उपर में अध्याचार हो रहे हैं उसके उपर में भी उनको कॉग्निजिन्स लेना चाहिए उसके उपर में भी अपने विचार व्यक्त करना चाहिए अखिल वार्थी कांग्रेस कमीटी के महासचिव जनजन के नेता आधनी प्रेंका गांधी जी का बस्तर संभावित दौरा महिला सम्मेलन के माध्यम से होगा सवाल यह है कि आकर दूसरे संभागों की तुलना में बस्तर में ही पार्टियों का इतना जोर क्यों है तो दरसल बस्तर संभाग में विधानसभा की 12 सीटे है 2018 में कॉंग्रस को 11 सीटे मिली थी बीजेपी को सिर्फ एक दंतेवणा की सीट पर संतोश करना पड़ा था मगर बाद में हुए उप्चुनाव में बीजेपी दंतेवणा की सीट भी हार गई यानि अभी बस्तर बीजेपी मुक्त हो चुकी है 2013 में बस्तर में कॉंग्रस के 8 और बीजेपी ने 4 सीटे जीती थी इससे पहले 2008 में कॉंग्रस को 1 और बीजेपी को 11 सीटे मिली थी कि 1999 को छोड़ दें तो बाकी समय में बीजेपी का बस्तर संभाग पर कबसा रहा है लेकिन 2018 के चुनाव में बीजेपी का जनाधार कम हो गया और रही सही का सर को कॉंग्रस ने उप्चुनाव में पूरा कर दिया जब दंतेवणा की सीट भी छीन ली वोट शेयर में कौन कितना भारी रहा अगर इस पर नज़र डालें तो 2008 में बीजेपी को 42.2% कॉंग्रस को 31.7% वोट मिले थे और इसी तरह 2013 में बीजेपी को 40.79% और कॉंग्रस को 42.99% वोट मिले थे यानि बाकी चुनावों की तुलना में 2018 में कांग्रेस को बड़ा फायदा हुआ था जिस तरह उन्होंने चुनाव के पहले ग्री लक्ष्मी योजना केता है तो घर के मुख्या महिला को 2000 रुपे देने की गोश्णा की उस तरह की कोई बड़ी गोश्णा कर सकते हैं अब आपको बताते हैं कि आकिर बस्तर जीतने के माएने क्या है तो दरसल बस्तर के नतीजों का असर आसपास के कई जलों पर पढ़ता है प्रदेश में आदिवासियों के लिए 29 सीटे रिजर्व है सभी 29 सीटों पर बस्तर के नतीजों का असर पढ़ता है 2018 में कॉंग्रिस को रिजर्व 29 में से 27 सीटे मिली तो बीजेपी को सिर्फ दो सीटे मिली थी इससे पहले 2013 में कॉंग्रिस को 18 और बीजेपी को 11 सीटे मिली थी आकडों से अंताजा लगाना मुश्किल नहीं कि बस्तर को सत्ता की चाबी क्यूं कहा जाता है 36 गण की राजनीती में कहा जाता है कि सत्ता की कुर्सी का रास्ता बस्तर की कलियारों से होकर गुजरता है यही कारण है कि राजनेतिक दलों की नजरे हमेशा बस्तर पटकी होई होती है उपर से चुनाओ है तो स्वभाविक है कि राजनेत एक दल बस्तर पर फूकस कर रहे है एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी वहाँ बड़ा सम्मिलन कराने जा रही है जिसमें कॉंग्रेस पार्टी की रास्टी एनेता प्रियंका गाधी भी शिर्कत करती हुए नजराएंगी दू इकरम बता रहे है कि बस्तर के वोटर को साधने की कोशिश राजनेत एक दल करते हुए नजरा रहे है वीडियो जनलिस्ट प्रमों दिवांगन की साथ अंकुश शर्मा न्यूज स्टेट मद्दप्रदेश 36 गड़ अब इसमें खबर तो ये है कि बस्तर को लेकर बड़ा मि झाल रहे है।